जी हाँ, स्वागत है आपका। तो मनोविज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों पर अभ्यास। समाजीकरण के संदर्भ में किस संस्था की महत्वपूर्ण भूमिका होती है? परिवार, समाज और समुदाय की। ठीक, समाजीकरण सीखना है जो सीखने वाले को सामाजिक कार्य करने के योग्य बनाता है। समाजीकरण के संदर्भ में ये कथन किस मनोवैज्ञानिक का है? तो जॉनसन का है। ठीक, समाजीकरण की विशेषता नहीं है, क्या नहीं है? व्यक्ति के समाजीकरण में समुदाय की कोई भूमिका नहीं होती है। ठीक, चलिए नेक्स्ट। सामाजिकरण की विशेषता नहीं है, क्या नहीं है? तो बताया गया। मनोसामाजिक सिद्धांत का प्रतिपादन किस मनोवैज्ञानिक ने किया था? तो एरिक एरिक्सन के द्वारा किया गया था। सामाजिकरण एक प्रक्रिया है। ठीक, क्या प्रक्रिया है? मूल्यों, विश्वासों तथा अपेक्षाओं को अर्जित करने की एक प्रक्रिया है। मनोसामाजिक सिद्धांत किस पर बल देता है? उद्यम के मुकाबलों में हीनता स्तर, उद्यम के मुकाबले में हीनता स्तर पर यह बल देता है। ठीक है, सामाजिकरण के संदर्भ में विद्यालयों के पास प्राय एक प्रशिक्षण पाठचर्या विद्यमान रहती है, जिससे निहित होता है। क्या निहित होता है? अंतःक्रिया और सामग्री द्वारा विद्यालयों में प्रस्तुत की जाने वाली सामाजिक भूमिकाओं से संबंध अनौपचारिक संकेत निहित होती है। चलिए नेक्स्ट, सामाजिकरण क्या है? समाज के मापदंडों के अनुसार अनुकूलन ही सामाजिकरण है। सामाजिक विद्यार्थियों के साथ संप्रेषण का अर्थ क्या होता है? उन्हें अपने विचारों से अवगत कराना। ठीक, सामाजिक अधिगम आरंभ होता है किससे? संपर्क से होता है। वो कौन सी संस्था सामाजिक परंपराओं के स्थानांतरण में सबसे अधिक योगदान करती है? तो उसका सही जवाब होगा परिवार। परिवार एक साधन है किसका? अनौपचारिक शिक्षा का। ठीक, सामाजिक परंपराओं के हस्तांतरण में सबसे अधिक योगदान करने वाली संस्था कौन सी है? वो परिवार है। विद्यालय और सामाजिकरण के बारे में सत्य कथन है क्या? विद्यालय सामाजिकरण का महत्वपूर्ण कारक है। ठीक, बालक का सामाजिकरण किससे संबंधित नहीं है? तो वह प्रक्रिया जो तुरंत हो जाती है। ठीक, चलिए नेक्स्ट। किसी बच्चे के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक नहीं है क्या? मित्र मंडली। सामाजिक परिवर्तन का सर्वाधिक कार्यकारी कारक क्या है? शिक्षा। बच्चे के सामाजिक विकास में विशेष महत्व है किसका? खेल का। सामाजिकरण में सम्मिलित है सांस्कृतिक संचरण और वैयक्तिक व्यक्तित्व विकास। ठीक, नेक्स्ट है, सामाजिकरण वह प्रक्रिया जिसे बच्चे या वयस्क सीखते हैं कहाँ से? परिवार से, विद्यालय से और अपने श्रेष्ठ जनों से सीखते हैं। नेक्स्ट है, सबसे अधिक गहन व जटिल सामाजिकरण होता है किस अवस्था में? किशोरा अवस्था के दौरान होता है। ठीक, चलिए नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं।
शिक्षा के संदर्भ में समाजीकरण से क्या तात्पर्य है? तो सामाजिक वातावरण में अनुकूलन और समायोजन, ये है समाजीकरण से तात्पर्य। समाजीकरण की प्रक्रिया में शामिल नहीं है, क्या नहीं है? अनुवांशिक संचरण ये शामिल नहीं है। जनसंचार माध्यम समाजीकरण का एक महत्वपूर्ण माध्यम बनता जा रहा है या प्रभावित करता है। किसको किसको? तो अभि अभिवृत्तियों को, मूल्यों और विश्वासों को प्रभावित करता है। और महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा इसके नेक्स्ट वीडियो में।